नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे ग्रुप डी सीईटी स्पोर्ट्स कोटे के बारे में। तो स्पोर्ट्स कोटे की कट ऑफ क्या कुछ रहेगी इसके बारे में बात करेंगे, सर्वे के बेस पे बात करेंगे। और चैनल पर आप नए हैं तो अगर स्पोर्ट्स कोटे से हैं आप तो व्हाट्सएप ग्रुप दे रखे अपना, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। दिखा भी देते हैं एक बार आपको। ये अपना व्हाट्सएप ग्रुप है दोस्तों, स्पेशल ग्रुप डी ESP वालों के लिए रहेगा और छः सौ इकसठ कैंडिडेट इसमें करंट में अभी जुड़े हुए हैं। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप भी ज़रूर ज्वाइन करें अगर आप स्पोर्ट्स कोटे से हैं तो। पोल करवाया था इसके अंदर, आपको दिखा भी देता हूँ मैं। तो दोस्तों ये पोल करवाया गया था, सौ नंबर में से आपके कितने नंबर बनते हैं, ठीक है, यहाँ पे कितने कैंडिडेटों ने पोल किया ये आप देख भी सकते हैं। ठीक है, अड़तीस से कम किसके हैं, छियासठ प्लस किसके हैं, अड़तीस से पैंतालीस किसके, सभी से पोल करवाया गया था। और आप भी जुड़े तो ज़्यादा से ज़्यादा पोल ज़रूर करें जिस टाइम भी पोल करवाया जाए। ठीक है, तो बहुत से कैंडिडेट पोल नहीं करते हैं, गलत बात है भाई। देखो अगर जुड़े हो तो आपके लिए ग्रुप बनाया गया है, इसमें कुछ अगर पोल कर दोगे तो कुछ नुकसान भी नहीं है, कोई अलग से कोई नुकसान तो है नहीं। ऐसे तो है नहीं कि अगर आपके साठ हो नंबर हैं तो कोई कम कर देगा उनको, वो तो जितने हैं हैं ही। ठीक है, तो इसके पोल के बारे में बातें कर लेते हैं। तो पोल से क्या कुछ स्पष्ट हुआ है इसके बारे में बातें करें तो अड़तीस से पैंतालीस नंबर, सौ में से बात कर रहा हूँ भाई ये, ठीक है, और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करना आप। तो अड़तीस से पैंतालीस नंबर की बात करें सौ में से तो चौंतीस प्रतिशत कैंडिडेट के नंबर हैं भाई। ठीक है, चौंतीस प्रतिशत कैंडिडेट अड़तीस से पैंतालीस नंबर पर हैं। ठीक है, और छियालीस से पचास नंबर आए हैं सोलह प्रतिशत कैंडिडेट के। ठीक है, इकतालीस से पचपन तक नंबर हैं वो हैं तेरह प्रतिशत कैंडिडेट के। और छप्पन से साठ की बात करूं तो तेरह प्रतिशत कैंडिडेट हैं, और इकसठ से पैंसठ की बात करूं तो आठ प्रतिशत कैंडिडेट हैं, और पैंसठ प्लस की बात करूं तो नौ प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे हैं जिसके पैंसठ से ज़्यादा नंबर बन रहे हैं। लेकिन सात प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे भी हैं जो अड़तीस नंबर ही नहीं ले पा रहे हैं, जिसके अड़तीस नंबर ही नहीं बन रहे हैं। तो ये जो सात प्रतिशत कैंडिडेट हैं ये ईएसपी कोटे से वैसे ही बाहर हो जाएंगे, ग्रुप डी सीईटी से तो वैसे ही बाहर होंगे भाई। ठीक है, क्यों? क्योंकि अड़तीस चालीस परसेंट नंबर लेने की कंडीशन है। ठीक है, तो सात परसेंट कैंडिडेट ऐसे भी हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे सात प्रतिशत कैंडिडेट तो ये हैं और चौंतीस प्रतिशत कैंडिडेट ये हैं, सोलह ये और तैंतीस ये, जो पचपन नंबर से नीचे नीचे हैं। ठीक है, अगर टोटल करोगे तो ये आप जोड़ोगे तो लगभग तिरसठ प्रतिशत ये हैं और सात प्रतिशत वो हैं, तो सत्तर प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे हैं जो पचपन नंबर से नीचे ही नीचे हैं। ठीक है, पचपन नंबर से ही नीचे हैं। अब बात करूं सीटों की, सीटें रहेंगी आपकी लगभग साढ़े बारह सौ से तेरह सौ, बारह सौ से तेरह सौ भी कह सकते हो, साढ़े बारह सौ से तेरह सौ भी कह सकते हो, ठीक है। क्योंकि आपको पता होगा ग्रुप डी की अठारह हज़ार दो सौ अठारह पदों पर जो भर्ती हुई थी दो हज़ार अठारह में, उसमें से आपको दस परसेंट पूरी नहीं मिली थी, आपको मिली थी पंद्रह सौ अठारह, ठीक है। तो अभी बात है तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस पदों की, इसमें से आपको मिलेंगी लगभग बारह सौ से तेरह सौ के बीच में सीटें, ठीक है, सीटें रहेंगी इतनी। अब बात आती है कैंडिडेट कितने हैं, तो कैंडिडेट लगभग छः हज़ार से बासठ सौ कैंडिडेट अप्रोक्सीमेटली हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बस इतने हैं, इससे ज़्यादा नहीं है। डाटा क्लियर नहीं किया है, ना एनटीए ने किया है, ना एचएसएससी ने किया है। पहले डाटा आया था बहत्तर सौ कैंडिडेट थे टोटल ग्रुप सी के और ग्रुप डी के, ठीक है, ग्रुप सी और ग्रुप डी के सारे स्पोर्ट्स के, ठीक है, बहत्तर सौ कैंडिडेट अप्लाई करे थे, जिसमें सी के भी थे, डी के भी थे, वह कैंडिडेट ही वे आ गए जो ग्रुप डी में लगे हुए हैं या फिर और भर्तियां पर लगे हुए हैं, ठीक है। जैसे ग्रुप सी में लग रहे हो स्पोर्ट्स कोटा हैं, ईएसपी कोटा तो लग गए हूँ मैं कल रख, ठीक है, तो वह भी क्या करेंगे, फार्म तो भरेंगे ग्रुप सी का, तो उन बहत्तर सौ में वह भी काउंट है जितने भी लगे हुए हैं। सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा ग्रेडेशन का, ठीक है, सबसे बड़ा मुद्दा क्या है ग्रेडेशन का रहेगा, क्यों रहेगा? फार पेपर तो छः हज़ार प्लस ने दे दिया, छः हज़ार से बासठ सौ ने दे दिया, लेकिन ग्रेडेशन नहीं है भाई। ग्रेडेशन ना होने के कारण जो मैंने आपको कट ऑफ बताई है बिल्कुल इसी तरीके से रहेगी। जर्नल की आप देख लेना, बयालीस तिरतालीस वाले का सिलेक्शन होगा, SC category, BC A category, BC B category eligible हैं तो इनका सभी का होगा। ईडब्ल्यूएस में इकतालीस वाले का हो जाएगा, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की अगर बात करूं तो उनका भी हो जाएगा। दूसरी बात, ग्रुप डी की जो दो हज़ार अठारह की भर्ती थी, सीटें थी पंद्रह सौ अठारह, उनका रिजल्ट रिवाइज होने वाला है। लिस्ट में कहाँ पेज फंसा हुआ है इसका स्पष्टीकरण अभी नहीं है, बाकी नवंबर में लिस्ट लगने की पूरी पूरी उम्मीद है इसकी, ठीक है। तो रिजल्ट आने से पहले ये लिस्ट क्लियर होती है तो बिल्कुल सीटें भी खाली रहने की संभावना है ईएसपी की। सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा ग्रेडेशन का। ग्रेडेशन इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी आप सोच रहे हैं। एक बात और विशेष आपको बता देता हूँ जो सबसे मेन रहेगी आपके स्पोर्ट्स कोटे के लिए, एचएसएससी को लिस्ट लगानी है, ठीक है, एनटीए रिजल्ट तैयार करके दे देगा, एचएसएससी को लिस्ट लगानी है, एचएसएससी को लिस्ट लगानी है। तो एचएसएससी सभी के लिए डीवी नहीं कराएगी, डिपार्टमेंटों को लिस्ट दे देगी और डिपार्टमेंट ही डीवी करवाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन डिपार्टमेंट करवाएंगे, ये इन्होंने परसों ही स्पष्ट कर दिया। तो एक बात यहाँ से स्पष्ट है, आपकी जो स्पोर्ट्स कोटे वाले हो, आपकी जो सीईटी की जो लिस्ट लगेगी इसके सभी कैंडिडेट जो सेलेक्ट होंगे उससे पहले ही, लिस्ट लगने से पहले जितने भी ग्रेडेशन हैं स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के द्वारा वेरीफाई करवाए जाएंगे। ठीक है, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के द्वारा जो है वेरीफाई करवाए जाएंगे पहले ही, कहीं बाद में दो, दो हज़ार अठारह वाली भर्ती वाला हाल ना हो कि 2018 वाली भर्ती की तरह दोबारा से रिजल्ट, अब जैसे अब फाइल बनी हुई है उसकी, उसका रिजल्ट रिवाइज होने वाला है कि दोबारा से फिर सीईटी में कैंडिडेट फर्जी बाहर हों, फिर दोबारा से वेटिंग लगे, तो ऐसा ड्रामा ना हो। इसलिए पहले ही आपकी जो सीईटी की भर्ती है स्पोर्ट्स कोटे में, स्पोर्ट्स कोटे के ग्रेडेशन पहले वेरीफाई करवाए जाएंगे। तो इस कारण से लिस्ट नीचे तक आएगी और लगभग सभी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे जिसके पास ग्रेडेशन सही है। सही है का मतलब आप अच्छे से समझते होंगे आपने ग्रेडेशन किस तरीके का बनवा रखा हो, आप सही खिलाड़ी हैं या फर्जी खिलाड़ी हैं। ठीक है, तो लिस्ट बिल्कुल नीचे तक आएगी। 70% कैंडिडेट ऐसे हैं जो 55 से नीचे नंबर रखते हैं। बात दूसरी, बहुत से यूट्यूबरों पर बताया गया 58 पर लिस्ट आओगी, 62 प्लस वाला सेफ है। ठीक है, सेफ तो है, लेकिन 58 वाली बताई दी, 58 प्लस वाला सेफ है। 58 प्लस वाला सेफ तो है, इस बात का तो बेरा है, लेकिन 58 तो नीचे वाले कितने का भला होगा, यह बयान बात है। ठीक है, 58 प्लस वाला तो वैसे ही नहीं सेफ है, इस बात का तो बेरा है खेल कोटे में। तो लिस्ट कहाँ तक आएगी, सबसे मेन मुद्दा ये है। ठीक है, तो घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। 70% कैंडिडेट ऐसे हैं जो 55 से नीचे हैं और लगभग ईएसपी में सभी का होगा। जिस ग्रेडेशन आपकी सही है या नहीं ये मायने रखेगा। नंबर कितने हैं आपके ये ज़्यादा मायने नहीं रखेगा, ग्रेडेशन सही है या नहीं वो मायने रखेगा। नंबर बेशक 60 प्लस हो, अगर ग्रेडेशन गलत है तो आप बाहर हो। ठीक है, तो ये मायने रखेगा। और टेलीग्राम ग्रुप, Whatsapp group को ज़रूर ज्वाइन कर लेना। सभी स्पोर्ट्स कोटे के कैंडिडेट यहाँ पे जुड़े हुए हैं। ग्रेडेशन की जैसे ही मामला सॉर्ट आउट होगा उसके बारे में भी आपको जानकारी ज़रूर देंगे। और 2018 की लिस्ट का इंतज़ार है, बहुत ज़्यादा इंतज़ार है, कैंडिडेटों को भी नहीं होगा, इससे ज़्यादा तो मेरे को है, क्योंकि 2018 वाली लिस्ट में 500 से 600 कैंडिडेट तो नए सेलेक्ट होने हैं और रिजल्ट रिवाइज होना सभी का। साथ में जो ये कैंडिडेट सीईटी के हैं उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होना है उसका। ठीक है, लगभग लगभग आप ये कह सकते हो इसमें फाइट ही नहीं रहेगी, सीटें खाली जाने की पूरी पूरी उम्मीद बन जाएगी, फाइट ही नहीं रहेगी 2018 वाली लिस्ट रिवाइज होने के बाद। ठीक है, और ज़्यादा फार्म नहीं है, मैंने 6000 से 6200 भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा बताया है, क्योंकि इस इसके अंदर जो है फार्मों के अंदर वो कैंडिडेट भी आ गए जो क्लर्क में लग चुके हैं, ए एल एम में लग चुके हैं, I T I instructor वाली में लग सके, लग चुके हैं। तो इन भर्तियों में जो लग चुके हैं वो कैंडिडेट भी इसमें शामिल थे जो फार्म भरे थे। जिस टाइम बहत्तर सौ का डाटा दिया था एच एस एस सी ने कि बहत्तर सौ कैंडिडेट जो है स्पोर्ट्स कोटे से हैं, तो वो भी थे जो क्लर्क लग चुके हैं, क्योंकि क्लर्क भी जो है सी की में ऐसी ऐसी पोस्टें थी जो क्लर्क वाली सैलरी से ज़्यादा सैलरी रखती हैं, तो इस कारण से उन्होंने भी फार्म अप्लाई कर रखा है। बहुत से ग्रुप डी के कैंडिडेट जो लगे हुए थे उन्होंने फार्म भर रखा है, तो बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ज़्यादा कैंडिडेटों का सिलेक्शन होगा इसमें, ठीक है। तो ये ऐसी की कैटेगरी की तो सीटें खाली जाएंगी, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। और ये जानकारी आपके लिए रहेगी, और भी जानकारी आपके लिए लेकर आते रहेंगे। ग्रेडेशन वाला मामला सॉर्ट आउट होते ही ग्रेडेशन की भी जानकारी आपको देंगे। वीडियो आपने देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।